अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर हम first year chemistry Sindh board का चैप्टर नंबर 11 Thermochemistry को डिस्कस करने जा रहे हैं। और Thermochemistry के चैप्टर में दो ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, और जो दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो Hess's law of heat summation है। इन दोनों टॉपिक्स में से आज हम फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के न्यूमेरिकल करने जा रहे हैं। सो न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस टॉपिक के फार्मूलाज के बारे में बता देता हूँ। सो मेनली दो फार्मूलाज हैं जो इस्तेमाल होते हैं इस टॉपिक के। सबसे पहला फार्मूला है डेल्टा ई बराबर है क्यू प्लस डब्ल्यू। हमें ये भी पता होना चाहिए कि ये चीज़ें हैं क्या। तो अगर डेल्टा ई की फुल फॉर्म देखें तो डेल्टा ई का मतलब होता है चेंज इन इंटरनल एनर्जी। मैं फ़िलहाल शॉर्ट में इसको इंटरनल एनर्जी लिख रहा हूँ। इसी तरह से अगर हम क्यू की बात करें तो क्यू का मतलब होता है heat supply to the system, तो मैं शॉर्ट में सिर्फ हीट सप्लाई लिख रहा हूँ। और डब्ल्यू का मतलब होता है वर्क डन, ठीक है। अच्छा, इसी तरह से एक और फॉर्मूला है जो कि यहाँ पर इस्तेमाल होता है, वो है वर्क डन बराबर है पी डेल्टा वी। तो डब्ल्यू तो आपको पता है हम किसे कहते हैं, वर्क डन को, जबकि पी हम कहते हैं प्रेशर को, और वी या डेल्टा वी हम कहते हैं चेंज इन वॉल्यूम को। यहाँ पर मैं शॉर्ट में इसे लिख रहा हूँ वॉल्यूम, वैसे हम इसे चेंज इन वॉल्यूम कहते हैं, जिस तरह से हम डेल्टा ई को चेंज इन इंटरनल एनर्जी कहते हैं। कुछ चीज़ें, कुछ कंडीशंस हैं जो हमें यहाँ पर, अ, याद रखनी पड़ेंगी। फॉर एग्जांपल, अगर हम एक कंटेनर की बात करें और उस कंटेनर के अंदर एक मूवेबल कैप होता है जिसे हम नाम देते हैं पिस्टन का, ठीक है। अब हमारे पास दो कंडीशंस हैं, एक कि या तो ये पिस्टन ऊपर जा रहा होगा रिएक्शन के अंदर, जब रिएक्शन हो रहा होगा इसके अंदर, और या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये पिस्टन नीचे जा रहा हो। तो जब भी ये पिस्टन ऊपर जाएगा तो कंटेनर का वॉल्यूम बढ़ जाएगा। आप खुद देख लें, अगर ये पिस्टन ऊपर चला गया तो ये कंटेनर अब इत-, इतने बड़े की बजाय ये कंटेनर तो इतना बड़ा हो जाएगा, यानी कि इस कंटेनर का वॉल्यूम बढ़ गया। और इस केस को हम नाम देते हैं एक्सपेंशन। एक्सपेंशन का मतलब होता है फैलना। लेकिन जब पिस्टन नीचे आ जाएगा, बिलफर्ज अगर पिस्टन यहाँ था और पिस्टन यहाँ से यहाँ आ गया, अब क्योंकि पिस्टन नीचे चला गया तो अब सिर्फ कंटेनर का वॉल्यूम इतना रह गया, और अब इस केस को आप नाम देंगे कॉन्ट्रैक्शन का, यानी सुकड़ने का। तो जब भी किसी चीज़ का वॉल्यूम बढ़ता है तो हम उसे एक्सपेंशन कहते हैं, और अगर वॉल्यूम कम होता है तो हम उसे कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। याद रखिएगा कि जब भी पिस्टन ऊपर जाएगा तो एक्सपेंशन होगी, और जब भी पिस्टन नीचे जाएगा तो कॉन्ट्रैक्शन होगी। अब या तो वो आपको कहेगा कि एक्सपेंशन हो रही है, या फिर वो आपसे डायरेक्ट कह देगा कि पिस्टन कहाँ मूव कर रहा है, अपवर्ड, पिस्टन ऊपर जा रहा है। तो दोनों ही केसेस में चाहे वो आपसे कहे कि एक्सपेंशन हो रही है, चाहे वो आपसे ये कहे कि पिस्टन ऊपर जा रहा है, दोनों केसेस के अंदर आपने वर्क डन को नेगेटिव लेना है, याद रखिएगा। अगेंस्ट द ग्रेविटी है यहाँ पर, आप वर्क डन को क्या लेंगे, नेगेटिव। लेकिन अगर वो आपसे कह रहा है कि पिस्टन नीचे जा रहा है या फिर कॉन्ट्रैक्शन हो रही है, अब आप टूवर्ड्स द ग्रेविटी पर हैं, तो अब आपका जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव। तो पिस्टन ऊपर जाएगा वर्क डन नेगेटिव, पिस्टन नीचे जाएगा वर्क डन पॉजिटिव। याद रखिएगा, expansion work done negative, contraction work done positive. इसी तरह से ये तो आपको पता लग गया वर्क डन के लिए। अब कुछ चीज़ें हैं जो कि डब्ल्यू के लिए भी, क्यू के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। जैसे अगर न्यूमेरिकल में कहीं लिखा हुआ है हीट एब्जॉर्ब या ऐड या कोई सा भी ऐसा वर्ड जिसके मतलब हो शामिल होना, तो आपने क्यू की वैल्यू क्या लेनी है, पॉजिटिव। इसी तरह से अगर आपके पास लिखा हुआ है हीट रिलीज, अब हीट निकल रही है, loss, release, evolve, gives off, कोई भी ऐसा वर्ड आपको मिल जाए जिसके मतलब ये हो कि निकल निकलना यानी लॉस होना, तो क्यू की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। सो याद रखिएगा, अगर पिस्टन ऊपर जा रहा है, एक्सपेंशन हो रही है, वर्क डन नेगेटिव है, पिस्टन नीचे आ रहा है या कॉन्ट्रैक्शन हो रही है तो वर्क डन पॉजिटिव है, अगर हीट ऐड हो रही है तो वर्क क्यू की वैल्यू पॉजिटिव, और अगर हीट रिलीज होगी तो क्यू की वैल्यू नेगेटिव। तो हमें दो फार्मूलाज याद रखने हैं कि डेल्टा ई बराबर है क्यू प्लस डब्ल्यू के, और दूसरा फार्मूला कि डब्ल्यू बराबर है P plus P into delta V के। तो इन दोनों फार्मूलाज को अगर हम याद रखेंगे और ये सारी कंडीशंस हम याद रखेंगे जब भी हम इस टॉपिक के न्यूमेरिकल्स कर सकते हैं, वरना इसके न्यूमेरिकल्स थोड़ा सा आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे। अब मैं आपको पहला न्यूमेरिकल करा देता हूँ। ये हमारी बुक की एग्जाम्पल है। आ, सबसे पहली एग्जाम्पल है एग्जाम्पल 11.1। देखिए इस न्यूमेरिकल में वो आपसे कह रहा है अ गैसियस केमिकल रिएक्शन। इसका मतलब एक केमिकल रिएक्शन है जो कि किसकी फॉर्म में हो रहा है, गैस की फॉर्म में, मींस उसके अंदर जो रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स हैं वो गैसेस हैं। तो हम साथ साथ जल्दी से डेटा की हेडिंग लगा देते हैं, जो जो चीज़ें हमें नज़र आती रहेंगी वो फ़ौरन फ़ौरन हम डेटा में लिखते रहेंगे। तो लिखा हुआ है gaseous chemical reaction is carried out in the cylinder under a constant. देखिए यहाँ तक तो बकवास, कोई आपको वैल्यू नहीं दे रहा, तो समझ लें ये पूरी चीज़ आपके काम की नहीं है। मैं इसके फिर भी मतलब बता देता हूँ कि एक केमिकल रिएक्शन है जो कि एक सिलेंडर में किया जा रहा है और उस पर एक कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर लग रहा है, बाहर की तरफ से एक प्रेशर लग रहा है। ये हमारे काम की चीज़ थी, प्रेशर। तो प्रेशर को हम किससे शो करते हैं, पी से।
तो हमें प्रेशर दिया हुआ है तो हम जल्दी से लिख देते हैं पी इक्वल। अब प्रेशर कितना दिया हुआ है, अगर आप थोड़ा सा और आगे देखें तो वन ए टी एम, तो हम जल्दी से लिख दें, ये दो ही हमारे काम की बातें थी और दोनों को हमने टारगेट कर लिया कि प्रेशर तो दिया हुआ है लेकिन प्रेशर कितना दिया हुआ है वन ए टी एम, यानी कि वन एटमॉस्फेयर। न्यूमेरिकल को अगर आगे पढ़ें, इफ़ ड्यूरिंग द रिएक्शन, अगर इस रिएक्शन के दौरान वॉल्यूम इंक्रीजेस, वॉल्यूम बढ़ जाए कितना, थ्री डी एम क्यूब से फाइव डी एम क्यूब, यानी पहले तीन था और अब पाँच हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि वी वन कितना है थ्री डी एम क्यूब, लेकिन वी टू कितना है फाइव डी एम क्यूब। अगर आपको फॉर्मूला याद हो, मैं एक दफ़ा फिर आपको दिखा देता हूँ, अगर फॉर्मूला आपको याद हो तो देखिए इस फॉर्मूले में डेल्टा वी दिया हुआ है, यानी हमें वी वन और वी टू तो चाहिए ही नहीं, हमें तो डेल्टा वी चाहिए। चलें डेल्टा वी बराबर होता है V two minus V one के, तो जल्दी से हम वी टू की जगह पर वी टू की वैल्यू रख देते हैं। तो वी टू कितना है फाइव, यानी बाद वाला वॉल्यूम, और पहले वाला वॉल्यूम कितना है थ्री, तो पाँच में से अगर तीन निकाल देंगे तो कितने बचेंगे दो, यूनिट सेम आएगी यानी कि डी एम क्यूब। सो अभी तक न्यूमेरिकल में उसने कहा कि एक्सटर्नल प्रेशर लग रहा है वन ए टी एम का और वॉल्यूम थ्री से फाइव हो रहा है, तो हमने वॉल्यूम से चेंज इन वॉल्यूम निकाल दिया यानी कि डेल्टा वी निकाल दिया। न्यूमेरिकल को अगर हम आगे बढ़ें, यानी ये और ये काम की चीज़ थी हमारी। अच्छा, फिर वो आपसे कह रहा है by moving the piston, oh moving the piston upward, ऊपर जा रहा है पिस्टन, ऊपर जा रहा है, और जब भी पिस्टन ऊपर जाता है तो एक्सपेंशन होती है, याद है वो लम्हात। ये देखें, अगर हम इस केस को देखें तो पिस्टन जब ऊपर जा रहा था तो एक्सपेंशन कहला रहा था, और एक्सपेंशन के केस में वर्क डन क्या होता है नेगेटिव, याद रखिएगा, यानी वर्क डन नेगेटिव है। फिर वो आपसे कह रहा है कैलकुलेट द वर्क डन, तो जल्दी से हम डब्ल्यू के आगे क्या बना देते हैं क्वेश्चन मार्क। अच्छा, अब थोड़ी देर पहले हमने वर्क डन का एक फॉर्मूला पढ़ा था, अगर आपको याद हो, उससे पहले आप सॉल्यूशन की हेडिंग लगा दें। वर्क डन का हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि डब्ल्यू बराबर है प्रेशर इनटू डेल्टा वी, लेकिन एक मसला है, उसने कहा कि पिस्टन ऊपर जा रहा है और अगर पिस्टन ऊपर जा रहा है तो वर्क डन नेगेटिव होगा, तो प्रेशर की जगह पर जल्दी से प्रेशर की वैल्यू लिख देते हैं। देखिए प्रेशर कितना दिया हुआ है वन ए टी एम, तो वन, और डेल्टा वी कितना है टू डी एम क्यूब, तो one multiply two, so one is two is two, लेकिन नेगेटिव का। अब यूनिट कैसे आएगी, प्रेशर की यूनिट क्या थी, देखें प्रेशर की यूनिट थी ए टी एम, तो पहले ए टी एम आ गया, उसके बाद डेल्टा वी था, तो डेल्टा वी की यूनिट क्या होती है डी एम क्यूब, तो उसके बाद हमने डी एम क्यूब लिख दिया। लेकिन एक मसला है, ज़रा न्यूमेरिकल को दोबारा से देखें। देखिए न्यूमेरिकल में यहाँ पे लिखा हुआ है express in kilojoule, express in kilojoule, आपने अपना आंसर तो देना है लेकिन भाई उसकी यूनिट किलो जूल होनी चाहिए। सो अब आपको कुछ रिलेशंस हैं जो कि याद रखने पड़ेंगे, तो जल्दी से हम रिलेशंस पे काम कर लेते हैं थोड़े से। आ, रिलेशन याद रखिएगा कि रिलेशन क्या है। एक एटीएम into D M cube से, या ऐसे समझ लें A T M into D M cube से हम जाएंगे जूल के अंदर, और फिर जूल से हम कहाँ जाएंगे, किलो जूल के अंदर। यानी डायरेक्ट किलो जूल के अंदर आप नहीं जाएंगे, पहले आप जूल में कन्वर्ट करेंगे अपनी वैल्यू को और उसके बाद आप कहाँ जाएंगे, किलो जूल में। अब हमें साथ साथ रिलेशन भी पता होनी चाहिए। तो रिलेशंस क्या हैं? रिलेशन ये है कि एक A T M into D M cube बराबर होता है one zero one point three two five joule के। तो जब भी आप ए टी एम से जूल में जाएंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे किससे, one zero one point three two five के फैक्टर से, और जब भी आप जूल से A T M into D M cube में आएंगे तो आप डिवाइड करेंगे। इस फैक्टर को याद रखिएगा। सो अभी हमारा जो आंसर आया था वो A T M into D M cube में आया था, तो हम उसे मल्टीप्लाई करेंगे one zero one point three two five से, तो हमारा आंसर जूल में आ जाएगा। फिर इसी तरह से एक किलो जूल बराबर होता है थाउजेंड जूल के। तो जब भी हम किलो जूल से जूल में जाएंगे मल्टीप्लाई, और जब भी हम जूल से किलो जूल में आएंगे डिवाइड। ठीक है, इन दोनों फैक्टर्स को हमें याद करना पड़ेगा जब भी हम इस न्यूमेरिकल को किलो जूल में वैल्यू निकाल पाएंगे वर्क डन की। तो देखें अब हमारे पास A T M into D M cube में दिया दी हुई वैल्यू, जबकि हमें जाना किलो जूल पे, तो हम डायरेक्ट नहीं जा सकते, पहले हम जूल में जाएंगे। कैसे? हम अपनी वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देंगे one zero one point three two five से, और अब हमारा जो आंसर आएगा वो कितना होगा, negative two zero two point six five. ये आप कैलकुलेटर से कर लीजिएगा, कैलकुलेटर आपको आंसर निकाल के दे देगा। और यहाँ पर हमारी जो वैल्यू है वो किस में कन्वर्ट हो गई, जूल के अंदर। लेकिन जूल में थोड़ी, हमें तो किलो जूल में जाना था। चले मैं आपको किलो जूल में भी ले जाऊँ। So two zero two point six five. अब देखें ज़रा फैक्टर पर दोबारा आएँ, अगर हम किलो जूल से जूल में जाते तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ता, लेकिन अभी क्या है, हम कहाँ जा रहे हैं, जूल से किलो जूल में, आ, तो इसलिए हम क्या करेंगे, डिवाइड। तो जब भी आप किलो जूल से जूल में जाएंगे तो मल्टीप्लाई, लेकिन जब आप जूल से किलो जूल में आएंगे तो डिवाइड। अभी हम जाएंगे जूल से किलो जूल में, जूल से किलो जूल में, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड। सो हम क्या करते हैं, अपनी वैल्यू को डिवाइड कर देते हैं बाय थाउजेंड। तो हमारे पास जो वर्क डन आएगा वो कितना आएगा, negative zero point two zero two six five. चाहें तो लिख दें, वरना पॉइंट के बाद दो वैल दो डिजिट्स भी बहुत होते हैं। अब आप लगा दें किलो जूल, ये हमारा आंसर आ गया। ये पहला न्यूमेरिकल था। टोटल मैं आज आपको तीन न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो आपका फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के न्यूमेरिकल्स कंप्लीट हो जाएंगे। इसके बाद हम एक और बुक की एग्जाम्पल करेंगे। ठीक है, अगली बुक की एग्जाम्पल क्या कह रहा है, इसमें से हम अपने काम की बातें जल्दी से ढूंढ लेते हैं। वो आपसे कह रहा है burning of petrol in an automobile engine. एक गाड़ी का इंजन है जिसमें पेट्रोल जल रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर्स दे रहा है, यानी कि धुआं और साथ में पानी के बुखारात निकल रहे हैं। दिस इज़ द बकवास, क्योंकि कोई भी काम की बात नहीं हो रही, कोई भी वैल्यूज़ ही नहीं दी हुई है आपको, बकवास है ये। इफ़ दीज गैसेस डू, ओहो वैल्यू आ गई, यही हमारे लिए काम की चीज़ थी। That is six seventy five joule है किसकी, वर्क की। तो जल्दी से मैं हेडिंग लगा देता हूँ डेटा।
और डेटा के बाद वॉल्यूम वर्क डन कितना दिया हुआ है भाई? वर्क डन दिया हुआ है हमें 675 जूल। अभी मुझे नहीं पता ये पॉजिटिव या नेगेटिव है, आगे बढ़ूँगा न्यूमेरिकल को। In pushing the piston outward, piston outward, piston बाहर की तरफ आ रहा है यानी ऊपर की तरफ आ रहा है, तो वर्क डन क्या होगा? नेगेटिव, क्योंकि अगर पिस्टन नीचे की तरफ आता है तो पॉजिटिव, लेकिन अगर ऊपर की तरफ जाता है तो नेगेटिव। अब यहाँ बाहर की तरफ जा रहा है यानी ऊपर की तरफ जा रहा है, इसलिए नेगेटिव होगा। आगे चलते हैं। लिखा हुआ है सिस्टम लॉस, ओहो, system loss 435 joule of heat. Heat तो लॉस कर रहा है लेकिन कितनी? 435 जूल, और क्योंकि लॉस कर रहा है इसलिए नेगेटिव। फिर आपसे कह रहा है to the surrounding calculate, calculate का मतलब कोई ना कोई चीज़ मालूम करनी है। क्या मालूम करना है? इंटरनल एनर्जी। ओहो, यानी कि डेल्टा ई। इंटरनल एनर्जी को हम किससे शो करते हैं? डेल्टा ई से। दोबारा बता देता हूँ एक दफ़ा, वर्क का मतलब डब्ल्यू, ठीक है, फिर उसके बाद लिखा हुआ है हीट, हीट का मतलब क्यू, और इंटरनल एनर्जी यानी कि डेल्टा ई। तो सबके सिंबल्स आपको पता होने चाहिए, लेकिन आखिर में वो आपसे कह रहा है ओ किलो जूल में निकाल के दो मुझे जवाब। मुझे जवाब तो चाहिए लेकिन किलो जूल में। जल्दी से हम किसकी हेडिंग लगा देते हैं? सॉल्यूशन की। फॉर्मूला आपको पता है, मैंने स्टार्ट में बताया था कि डेल्टा ई बराबर होता है क्यू प्लस डब्ल्यू के। अच्छा, क्यू की वैल्यू कितनी है ऊपर से देखेंगे, that is negative three four thirty five. फिर वर्क डन कितना है? वर्क डन है नेगेटिव सिक्स सेवेंटी फाइव। कैलकुलेटर में इन दोनों को लिखिएगा, कैलकुलेटर आपको आंसर निकाल के देगा, that is negative one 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 zero joule. लेकिन वो आपसे क्या कह रहे हैं न्यूमेरिकल में? Express the change in internal energy in kilo joule. Kilo joule, kilo joule relation पर दोबारा आना पड़ेगा हमें। हमें इतनी बात पता है कि एक किलो जूल बराबर होता है थाउजेंड जूल के, तो जब भी हम किलो जूल से जूल में जाते हैं तो मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन जब हम जूल से किलो जूल में आते हैं तो डिवाइड करते हैं। अभी हम जूल से किलो जूल में जाएंगे या किलो जूल से जूल में? भाई जूल, जूल तो है हमारे पास, इसका मतलब जूल से हम शुरू करेंगे और कहाँ चले जाएंगे? किलो जूल में। तो किलो जूल में जाने के लिए हम डिवाइड करते हैं कौन से वेक्टर से? थाउजेंड से। यानी इस वैल्यू को आप थाउजेंड से डिवाइड कर दें तो आपका जो आंसर होगा वो किस में आ जाएगा? किलो जूल में। कैलकुलेटर से डिवाइड कर लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा 1.11 और यूनिट हो जाएगी किलो जूल। तो हमारी बुक की दो एग्जांपल्स थी, एक ले-, एक 11.1 और एक 11.2, जो कि फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से रिलेटेड थी। अब हम एक आखिरी न्यूमेरिकल करेंगे जो कि एक्सरसाइज का है, ठीक है। पहला वाला न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जो न्यूमेरिकल किया है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो न्यूमेरिकल है वो ये है जो मैं अब करा रहा हूँ।
ये हमारी एक्सरसाइज का न्यूमेरिकल है, हम इसको जल्दी से देख लेते हैं। देखिए लिखा हुआ है अ थर्मोकेमिकल प्रोसेस। थर्मोकेमिकल प्रोसेस का मतलब एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हीट इन्वॉल्व है, यानी उस रिएक्शन में या तो हीट ऐड हो रही है या फिर हीट उसमें से निकल रही है। Is carried out at constant, यहाँ तक तो बकवास हो गई। कांस्टेंट की बात एक ख़ास चीज़ दी हुई है प्रेशर, तो जल्दी से हम लिख देते हैं प्रेशर। अब कितना दिया हुआ है 8.52, तो हमने लिख दिया प्रेशर दिया हुआ है 8.52। यूनिट कितनी है, यूनिट क्या है एटीएम यानी एटमॉस्फेयर। और ऊपर हमने डेटा की हेडिंग नहीं लगाई तो हम डेटा की हेडिंग भी लगा देते हैं। फिर वो आपसे कह रहा है इफ़ इट एब्जॉर्ब्स, एब्जॉर्ब्स यानी कि शामिल हो रही है, यानी कि पॉजिटिव। थोड़ी देर पहले मैंने कंडीशंस में आपको बताया था, वो कंडीशंस आपको अच्छे से लिखनी पड़ेंगी अपने पास। तो एब्जॉर्ब कर रहा है 15.4 किलो जूल एनर्जी, यानी कि ये एब्जॉर्ब कर रहा है हीट, कितनी हीट 15.4। अब आप कह रहे होंगे कि यहाँ तो हीट लिखा ही नहीं है, तो देखिए यहाँ एक बात लिखी हुई है कैलकुलेट इंटरनल एनर्जी, यानी फॉर्मूला होता है डेल्टा ई प्लस, डेल्टा ई बराबर है क्यू प्लस डब्ल्यू। तो डब्ल्यू का तो कहीं जिक्र ही नहीं है, सिर्फ डेल्टा ई और क्यू है। तो डेल्टा ई तो आपको मालूम करना है, लिखा हुआ है calculate its change in internal energy, तो ज़ाहिर है जो एनर्जी है फिर ये हीट ही हो सकती है, इसलिए मैंने कहा कि ये क्यू की वैल्यू है, और क्यू की वैल्यू कितनी है 15.4 किलो जूल, और क्यू की वैल्यू है कौन सी, पॉजिटिव, क्योंकि एब्जॉर्ब हो रहा है, तो हम यहाँ पॉजिटिव भी शो कर देते हैं। फिर लिखा हुआ है from the surrounding due to which an expansion, ओहो एक्सपेंशन का मतलब वर्क डन क्या होगा, नेगेटिव। मैंने आपसे कहा था कि जब भी पिस्टन ऊपर जाएगा यानी एक्सपेंशन होगी तो वर्क डन नेगेटिव, और जब भी पिस्टन नीचे आएगा यानी कॉन्ट्रैक्शन होगी तो वर्क डन पॉजिटिव। अभी तो क्योंकि एक्सपेंशन हो रही है इसका मतलब पिस्टन ऊपर जा रहा होगा, और जब भी पिस्टन ऊपर जाता है तो वर्क डन नेगेटिव होता है। बहुत गौर से आपको सुननी पड़ेंगी ये बातें, अगर आपको फिर भी कुछ नहीं समझ आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। लिखा हुआ है इन द वॉल्यूम, वॉल्यूम यानी कि डेल्टा वी कितना दिया हुआ है भाई, 4.7, 4.7 यूनिट क्या लगी हुई है, डी एम क्यूब। खैर उसके बाद लिखा हुआ है कैलकुलेट, यानी कुछ ना कुछ मालूम करना है आपको, it's change in internal energy, यानी आपने इंटरनल एनर्जी मालूम करनी है। तो हम जल्दी से लिख देते हैं डेल्टा ई बराबर है क्वेश्चन मार्क के। अब मसला ये है कि अगर मैं डेल्टा ई का फॉर्मूला लगाता हूँ तो मुझे क्यू भी चाहिए और डब्ल्यू भी चाहिए। तो क्या मेरे पास क्यू है? हाँ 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 है है, लेकिन अगर मैं डब्ल्यू की बात करूँ तो वर्क डन मेरे पास डेटा में नहीं है। तो इसका मतलब पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, वर्क डन। और हमें पता है कि वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, P into delta V. ये बात आपको समझ आई? देखिए डेल्टा ई निकालने के लिए, डेल्टा ई के आगे क्वेश्चन मार्क है ना, तो मैंने आपको सबसे पहले पढ़ाया था कि डेल्टा ई बराबर है क्यू प्लस डब्ल्यू के। तो डेल्टा ई निकालने के लिए दो चीज़ें चाहिए, एक क्यू और एक डब्ल्यू। तो क्यू तो आपके पास है डेटा में, लेकिन डब्ल्यू नहीं है। देखें डेटा में आपके पास क्यू तो है लेकिन डब्ल्यू नहीं है, तो डब्ल्यू हमें निकालना पड़ेगा ताकि हम डेल्टा ई को निकाल सकें। और एक और बात याद रखिएगा कि एक्सपेंशन हुई है, देखें एक्सपेंशन का वर्ड लिखा हुआ है, एक्सपेंशन का मतलब होता है कि वर्क डन नेगेटिव है, तो यहाँ पर हम छोटा सा नेगेटिव लगा देते हैं। चलिए जल्दी से वैल्यूज पुट कर देते हैं। पी कितना है भाई, 8.52, वॉल्यूम कितना है 4.7, डेटा में लिखा हुआ है, यहाँ से देख के मैंने उतारा है। इन दोनों को कैलकुलेटर में लिख दीजिएगा तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा नेगेटिव forty point zero four four. अब हमें इसकी यूनिट लगानी पड़ेगी। अब प्रेशर की यूनिट क्या है, एटीएम, तो जल्दी से लगा दी एटीएम जैसे यहाँ था। और फिर उसके बाद वॉल्यूम है डेल्टा वी, तो डेल्टा वी की यूनिट क्या है, डी एम क्यूब। लेकिन अगर आपको याद हो तो लास्ट टाइम हमने इसे किलो जूल में कन्वर्ट किया था, तो वर्क डन हम या तो जूल में लिखते हैं या फिर किलो जूल में लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम किलो जूल में ही लिखेंगे। उसकी वजह यह है कि क्यू की वैल्यू किलो जूल में दी हुई है, तो जिसमें क्यू होता है उसी में हम डब्ल्यू रखते हैं, या जिसमें डब्ल्यू होता है उसी में हम क्यू रखते हैं। क्यू की यूनिट और डब्ल्यू की यूनिट दोनों की सेम होनी चाहिए। तो क्यू क्योंकि किलो जूल में दिया हुआ है तो इसलिए हम वर्क डन को भी किस में कन्वर्ट कर देंगे, किलो जूल में, लेकिन डायरेक्ट नहीं होगा, डायरेक्ट नहीं होगा काम। आ, आपको याद होगा कि हम काम कैसे करते हैं। हम सबसे पहले अपनी वैल्यू को मल्टीप्लाई कराते थे। अभी पहले न्यूमेरिकल में मैंने आपको सिखाया था 101.325 से। आप इसको इतना याद रखें कि जब भी आप अपनी वैल्यू को 101.325 से मल्टीप्लाई करा देंगे, जब भी आप अपनी वैल्यू को 101.325 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जूल के अंदर। तो कैलकुलेटर से इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा 4057.458। अब ये आपका जो आंसर है वो जूल में आ गया, लेकिन हम जूल पे भी नहीं रुकेंगे क्योंकि क्यू की वैल्यू, यहाँ अगर हम क्यू देखें तो क्यू की वैल्यू किस में दी हुई है, किलो जूल में। तो चलिए इसे किलो जूल में कन्वर्ट करते हैं। थोड़ी देर पहले आपको सिखाया भी था, आपको याद होगा कि अगर हम अपनी वैल्यू को 1000 से डिवाइड कर दें तो हमारा आंसर किस में कन्वर्ट हो जाता है, किलो जूल में। तो आप इसे कैलकुलेटर से कर दीजिएगा, कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा 4.057 और ये अब आपका जो वर्क डन है वो किस में कन्वर्ट हो गया, जूल, किलो जूल के अंदर।
अच्छा, लेकिन हमें वर्क डन निकालना था डेल्टा ई निकालने के लिए, क्योंकि हमें देखें ना डेल्टा ई मालूम करना था। तो अब हम डेल्टा ई निकालेंगे क्योंकि अब हमारे पास वर्क डन आ चुका है। हमें पता है कि डेल्टा ई बराबर होता है क्यू प्लस डब्ल्यू के। तो अब हमारे पास डब्ल्यू भी है और अब हमारे पास क्यू भी है। ठीक है, जल्दी से देख लेते हैं क्यू की वैल्यू कितनी है। देखिए ऊपर डेटा में दी हुई है, क्यू बराबर है 15.4 और वर्क डन अभी हमने थोड़ी देर पहले निकाला है, देखिए वर्क डन कितना है, negative four point zero five seven. तो मैं जल्दी से लिख देता हूँ negative four point zero five seven. तो कैलकुलेटर से आप इन दोनों को सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा eleven point three four kilo joule. तो यही सबसे बड़ा न्यूमेरिकल था, इसी के आने के चांसेस पेपर में ज़्यादा हैं। इस न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आप और ज़्यादा अच्छे से कर लीजिएगा। ठीक है, अगले लेक्चर में हम Hess's law of heat summation की न्यूमेरिकल्स को देखेंगे। उसमें न्यूमेरिकल्स दो तरह के, दोनों केसेस में आपको कराऊंगा। फिर इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की हम डेरिवेशन कर लें और फिर हम एम सी क्यूज़ की तरफ चले जाएंगे।